मगरमच के जबड़े इतने मजबूत होते हैं कि एक बार अगर कोई उन जबड़ों के बीच में फस जाए तो मगरमच उसे अपना शिकार बनाए बिना छोड़ता नहीं है लेकिन इस दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जो कि मगरमच के मुग के अंदर चला जाता है लेकिन इसके बावजूद भी मगरमच उसे खाता नहीं है उस पक्षी का नाम है Egyptian Plover Bird पर सवाल यह है कि ऐसा होता क्यों है देखिए ऐसा इसलिए होता है कि मगरमच के दातों में फसुवे खाने को वो Egyptian Plover Bird अंदर जाके चुक चुक के खाता है जिससे मगरमच के दात साप हो जाते हैं अब इससे मगरमच को भी फायदा है और उस बर्ड को भी फायदा है और इसी वज़य से मगरमच उसको हाम नहीं करता है